एक पल के लिए माल लीजिए कि किस्मत में लिखा फैसला नहीं बदलता लेकिन आप फैसला लेकर तो देखिए क्या पता आपकी किस्मत बदल जाए नमस्कार दोस्तों मैं एस्ट्रोलाजर वासुदेव मिस्रा आपका अपने चैनल भविष्य वाड़ी पावर आफ दे लॉड में हर्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का यह जोतिस का कार्यकरम आप लोगों के लिए मिथोन रासी वालों के लिए बेहती जादा खास कार्यकरम साबित होने वाला है क्योंकि दोस्तों आज के इस जोतिस्ट के कार्यक्रम में हम चर्चा करने वाले हैं युराज बुद्ध के रासी परिवर्तन प्रभाव के बारे में जी हाँ दोस्तों ग्रहों के युराज बुद्ध महराज अपनी वर्तमान सत्रू रासी वरिष्टिक रासी को छोड़ करके 27 नवंबर 2023 की सुबह लगभग 6 बच के 23 मिनट पर देवगरु ब्रहस्पते की मूलत रिकोंड रासी याने की धनू रासी में प्रवेश कर जाएंग यहाँ पर बुद्ध महराज 13 दिसंबर 2023 तक मारगी चाल चलेंगे उसके पसचात वक्री हो जाएंगे और 28 दिसंबर को फिर सी धनू रासी से निकल करके वरिष्टिक रासी में आ जाएंगे तो ऐसे में आज जानने का प्रयास करेंगी बुद्ध महराज का यह रासी दरुरत है और कहां विसे सफलता की प्राप्ती होगी और इस गोचरकाल को आपकी अनुकुल बनाने के लिए क्या करना चाहिए हर एक जानकारी आपको विस्तार के साथ बताने के लिए जा रहे हैं क्योंकि बुद्ध देव को सास्त्र में बेहदी महत्त्वपुण गरह मान जाना गया है चाहे सेर मार्केट के छेत्र में हो किसी भी प्रकार का बिजनेश वे अपार के छेत्र में हो इंटरनेट से जुड़ा हुआ कारिय कम्यूनिटी से जुड़ा हुआ कारिय सोसल मीडिया बैंकिंग सेक्टर रिसर्च के फिल्ड से जुड़ा हुआ कारिय या फिर मार्केटिंग का कारिय इन सभी छेत्रों में सिर्फ और सिर्फ बुद्ध महराज का ही सिक्का चलता है इसके साथ ही अगर आप एक बिद्यार्थी हैं तो बिद्यार्थियों के जीवन में भी बुद्ध जब रासी परिवर्तन करते हैं तो बेहर दी महत्तोपूर परिवर्तन करते हैं जन्मकुंडली में इनका बल्वान होना अपने आप में ही स्रेष्ट है जब यह बली होते हैं तो जातक को इतना ज़ादा बुद्धिमान और समझदार बनाते हैं कि उसकी बुद्धी का लोहा हर किसी को मानना पड़ता है वह न सिर्फ अपने जीवन को बहतर बनाता है बलकि उसके साथ जो जो लोग जूड़ जाते हैं उनके जीवन में भी बड़ा सकरात्मक परिवर्तन उस व्यक्ति के प्रभाव से आता है वह व्यक्ति जहां भी जाता है जहां रहता है अपनी बुद्धी मता अपनी चतुराई अपनी समझदारी का लोहा हर किसी को मनवा करके ही रहता है वैसे अगर बुद्ध की इस गोचर को देखा जाए तो यह आपने आप में ही अत्यंत स्रेश्ट कहा जा सकता है क्यों कि बुद्ध महराज देव गुरु ब्रहस्पति की मूल त्रिकोंट रासी में गोचर करेंगे और उपर से देव गुरु ब्रहस्पति की द्रिष्टी इनके उपर होगी और ब्रहस्पति महराज के साथ बुद्ध महराज नवम पंचम का योग बनाएंगे इसके अलावा 30 नवंबर को जब सुक्राचारिय अपनी मुल्त रिकोंड रासी में पहुँचेंगे तो बुद्ध महराज के साथ वह 3.11 का संबंद बनाएंगे यहाँ पर बुद्ध महराज को ब्रहस्पती और दैत्य गुरु सुक्राचारिय का सपोर्ट पूरण रुप से प्राप्ता होगा जिसकी वजह से यह गोचर कार आपके लिए बहुत ही महत्यपूर रहने वाला है तो दोस्तों देखिए आप लोगों के लिए मिथुन रासी वालों के लिए बुद्ध देव दो केंद्र के अधिपती बनते हैं और इस समय यह जो है आपके केंद्र में ही गोचर करेंगे तो यहाँ पर एक द्रिष्टी से देखा जाए तो यह केंद्र अधिपती दोस्त लगेगा लेकिन कुछ चीजों को समझना बेहदी आवजसक है दिखिए यहां पर बुद्ध महराज स्वतंतर रुप से परिणाम नहीं देंगे बलकि बुद्ध महराज देवगुरु ब्रहस्पति के दृष्टी से दृष्ट होकर के अपना परिणाम आपको प्रदान तो ऐसे में मिथुन रासी वालों के लिए यह गोचर अत्यंति स्रेश्ट रहेगा खास करके अगर आप एक व्यापारी हैं खास करके स्वतंतर रुप से आप व्यापार करते हैं तो कहना ही नहीं करियर में चार चांद लगाने वाला साबित होगा बुद्ध की इस गोचर क व्यापारिक द्रिश्टिकोंड से देखा जाए तो बहुत ही उन्नती दायक कहा जा सकता है नौकरी व्यापार में आपको लाब मिलेगा नौकरी में प्रमोशन विसेश करके प्राइवेट सेक्टर से जुड़े हुए जातकों को बेंकिंग फिल्डर से जुड़े हुए ज जातकों को यह गोचर अपार लाब प्रदान करेगा आपके लिए कई संभावनाओ को लेकर के आ रहा है तो आपके पिता को विसेश रुप से धन लाब होगा माता का स्वास्त उत्तम रहेगा यानि कि आप यूँ समझ लीजे कि यह जो समय रहने वाला है यह गोचर काल प्रभाव उत्पन्न होगा गुरू की द्रिष्टी से द्रिष्ट होने के कारण इस समय आपकी वाड़ी हर किसी को प्रभावित करेगी लड़ाई जगड़ा वादिवाद से आपको इस समय बचना चाहिए दुसरों के लड़ाई जगड़े में आपको बिलकुल भी नहीं खले तो चार प्रकार के लाब आपको मिलेंगे यहाँ पर व्यापारियों को विसेश लाब की प्राप्ति होगी जो भी बिजनेस व्यापार करते हैं आप अगर आपकी रासी मिथुन है तो बुद्ध महराज के प्रभाव से यह गोचरकाल आपके लिए अत्यंतिस साबित होगा आपको चारो तरब से धन की प्राप्ति होने क्या प्रबल योग बन रहा है इसके अलावा इस समय कोई नया बिजनेस व्यापार आप शुरू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं आपको अपने पार्टनर का विसेश सहयोग प्राप्त होगा जीवन साथी के साथ मि समाज में आपकी जो चवी है वह बिलकुल प्रकासित होने वाली है क्योंकि आपके व्यक्तित्व के उपर यहां पर बुद्ध महराज की दृष्टी पढ़ने वाली है जिसकी वजह से आपकी वाड़ी आपका व्यक्तित्व आपकी प्रतिभा इस समय हर किसी को आपकी सरेष्ट और लाबदायक साबित होगा चारो तरब से आपकी जीवन में लाब प्राप्त करने के मार्ग खुलते हुए आपको नजर आएंगे यानि कि हर प्रकार से देखा जाए तो बुद्ध महराज का यह गोचरकाल आपके लिए अत्यंति सरेष्ट साबित होगा जितना जादा हो सकी इस गोचरकाल का लाब उठाइए और महनत करने में लग जाएए कुछ बड़ा प्राप्त करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं यहाँ पर आपको इस गोचरकाल को और जादा बहतर बनाने के लिए किन्नरों को दान दीजिए खास कर कि बुद्धवार की दिन उ अब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए नमस्कार